महामंडलेश्वर जी, तीन अलग अलग जगहों के महल, चाहे वो मथुरा का मामला हो, ताजमहल का मामला हो, या जब सवाल ये हो कि क्या एक तरफ आस्था है, एक तरफ धार्मिक सौहार्द है कि सब मिलजुल कर रहे हैं, उनमें कोई विरोधाभास आप देखते हैं कि ऐसा है, तो अरे ऐसी परिस्थिति में क्या होना चाहिए?
देखिए, हम चाहते हैं कि सभी भारत के नागरिक एक साथ रहें, भाईचारे के साथ रहें और सभी संविधान के दायरे में रहें, ये हमारी कल्पना है।
हम्म हम्म
पर मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूँ, वो कोर्ट ने आदेश दिया कि वीडियोग्राफी हो तो किसी को परेशानी नहीं होना चाहिए थी भाई, उसमें जो भी असलियत है वो सामने आ जाएगी। तो उसमें जो विरोध करने वाले लोग थे कौन थे?
हम्म
हमने तो विरोध नहीं किया। किसी एक व्यक्ति ने बता दीजिए जो शिव भक्त ने किसी ने विरोध किया हो। भाई जिन लोगों ने विरोध किया उनसे प्रश्न होना चाहिए। आज दोबारा कोर्ट को बैठ करके जो आदेश करना पड़ा वो विरोध के कारण करना पड़ा। मैं तो कहता हूं कि वहां एक बार वीडियोग्राफी हो जाए, समा, समा, समाप्त हो जाए, पता तो लगे क्या है वहां। हम कहते हैं वहां हमारी माँ है, श्रृंगार गौरी माता जी है, शिवलिंग वहीं पर बंद कर रखा है। क्योंकि चाहे मथुरा में आप जाइए, मथुरा के पीछे की दीवार देख लीजिए, मंदिर की है। आज भी मथुरा में नीचे भगवान का गर्भगृह है, वहां दर्शन होता है। जो लोग कहीं भ्रम में हो जाके दर्शन कर लें। ऐसे ही काशी में क्या सी आप पूरे दुनिया में कहीं जाइए, किसी एक मस्जिद का नाम ज्ञानवापी है क्या? क्योंकि भगवान शिव ने गौरी जी को वहां कथा सुनाई, इसलिए ज्ञान प्राप्त हुआ, वहां ज्ञानवापी इसलिए कहा गया। तो मेरा कहना मतलब है, हमने पहले ही कहा था कि मथुरा, काशी, विश्वनाथ तीनों लोग एक साथ, पर संविधान के दायरे में, जबरदस्ती नहीं, साक्ष्यों के आधार पर वही सब हो रहा है। तो हम कहाँ चाहते हैं विरोध हो, हम कहाँ चाहते हैं कोई दिक्कत हो? हम चाहते हैं कि संविधान के दायरे में रह करके एक नागरिक होने के नाते अधिकार तो हमें है कि अपने स्वाभिमान को सुरक्षित रखें।
ठीक है
आप हमारे मंदिरों को तोड़ करके मूर्तियों को दफना देंगे, उल्टी लटका देंगे, आप वहां लिख देंगे या कुतुब मीनार पे अट्ठाईस जैन और हिंदू मंदिरों को तोड़ के बनाया गया। किसको अपमानित करना चाहते हैं आप? इन्होंने क्या किया, केवल मंदिर के ढांचों को तोड़ा, मूर्तियों को तोड़ा और इन्हें गाड़ दिया, क्योंकि आने वाली पीढ़ियों को अपमानित किया जा सके। आप हमको अपमानित करना चाहते हैं तो हम आज संविधान के दायरे में रह करके अपने समाज को जागृत करते हुए कानून को मान करके साक्ष्य के आधार पर राम मंदिर बन रहा है, साक्ष्य के आधार पर काशी विश्वनाथ बनेगा, साक्ष्य के आधार पर मथुरा बनेगा। ये हमने पहले तय किया था और साक्ष्य के आधार पर बनाएंगे।
हाजिक खान साहब, इस पर इस पर एक फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन आपसे पूछते हैं, जो हम सबूत दिखा रहे थे वो दिखाइए।
हम कोई विरोध नहीं चाहते।
दो तीन सवाल हैं, ध्यान से सुनिएगा, उसका जवाब दीजिएगा, पॉलिटिकल जवाब मत दीजिएगा। क्या किसी मस्जिद की दीवार में ऐसी हिंदू कलाकृतियां हो सकती हैं, ब्रह्म कमल, घंटियां? वो मस्जिद की पश्चिमी दीवार है। सवाल नंबर एक। सवाल नंबर दो, अगर यह आरोप लगता है कि मुगल आक्रांताओं ने इस तरह से मंदिरों को ध्वस्त किया है तो वीडियोग्राफी होने में क्या प्रॉब्लम है? तीसरी बात, एक संवैधानिक प्रक्रिया से ही तो हिंदू आज जा रहे हैं ना। अगर मंदिर है और उन्हें लगता है वहां टूटा है, वीडियोग्राफी हो, वो कोर्ट्स जा रहे हैं, वो किसी तरीके से किसी को यहां पर, चाहे वो काशी हो, चाहे मथुरा हो, चाहे आगरा हो, तीनों जगहों पर कोर्ट की प्रक्रिया से आगे बढ़ रहे हैं। फिर इसमें क्या प्रॉब्लम है? तीन पॉइंटेड सवाल है, पॉइंटेड जवाब दीजिएगा। वो जो सबूत हम तस्वीरें दिखा रहे थे वो वेस्टर्न वॉल दिखा दीजिए।
देखिए, नंबर एक बात आपकी यह है मैडम कि इस मुल्क में साढ़े आठ सौ साल मुसलमानों ने हुक्मरानी की।
और हमारे जो हुक्मरान थे वो ये चाहते थे कि हमारे हिंदू भाइयों की सिक्योरिटी कौन करता था। जैसे आज हमारी मुसलमानों की पुलिस की करती है मस्जिदों की सिक्योरिटी, ऐसे ही उस ज़माने के मुस्लिम फौजी हमारे हिंदू भाइयों का मंदिरों की देखरेख, उनकी देखरेख करते थे। और मंदिर के आसपास मस्जिदें इसलिए बनाई जाती थी कि उस ज़माने का कोई मुसलमान सिपाही नमाज नहीं छोड़ता था, इसलिए मस्जिदें और कलाकृति जो आप जिसकी बात कर रही हो, भारत में हिंदू मुसलमान थे साढ़े छः परसेंट, हिंदू हमारे भाई थे चौरानवे तिरा साढ़े तिरानवे परसेंट। तो हमारे हिंदू भाइयों की अगर कलाकृति उन्होंने मस्जिदों में लगा दी, ये तो गंगा जमनी तहजीब के एक
मैं उत्तर देना
उनके मंदिर तोड़े और गर्दनें काटी।
मिसाल थी, बल्कि इसीलिए भारत में गंगा जी जमनी तहजीब कहा
तलवार के आधार पर इस्लाम को खड़ा किया।
मैं उत्तर
गया।
इनकी
देना चाहूँ।
मैं
एक
दसवीं पीढ़ी भी
जवाब लूँगी, मैं
मिनट, मैं मेरी बात सुने,
मंदिर की पूजा करती रही होगी।
जवाब लूँगी, अभी आप ही लोगों को जवाब देना, उनको बोलने
मेरे अपनी मेरी अपनी बात कहने दीजिए मैडम, ये तो कला घोटना चाहते।
दसवीं पीढ़ी पहले आपके मंदिर की पूजा ही करती रही होगी।
सर प्लीज़।
उस कलाकृति का प्रदर्शन इसलिए है कि हिंदुस्तान में हमारे बड़े हमारे बड़े भाई हिंदू
अच्छा, तो मस्जिदों की दीवार पर घंटियाँ और ब्रह्म कमल आपको कबूल है?
हाँ।
देख रहे हैं।
वो लग जाए कोई प्रॉब्लम नहीं है,
मंदिर तोड़ करके मस्जिद बनाना, यही अच्छा किया।
हाँ,
कबूल कोई हम उसकी पूजा नहीं कर रहे, हम नारा सिग्नल है, हम बैतुल्लाह की भी पूजा नहीं कर रहे मैडम, जो काबा में है, हम उसकी तरफ रुख करते हैं और उस रुख में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो इसलिए ये देश की एकता और अखंडता के खिलाफ है। दिलों में ये लोग जो हैं, रावणों की बस्ती में राम बेसहारा है, मंदिर और मस्जिद से रिश्ता कितना प्यारा है, मुश्किलें जब आई हैं दोनों को पुकारा है, राम भी हमारा रहीम भी हमारा है।
केवल श्रृंगार किया है, सृजन कहीं नहीं किया।
सवाल जिनके आ जाइएगा, जल्दी से जवाब दे
मंदिर तोड़ करके मस्जिदें बनाई है, ये
एक
दीजिए इसका आप
इतिहास कुछ नहीं किया।
मस्जिद नहीं तोड़ी।
दोनों एक एक करके जल्दी से
देखिए
पूरा इतिहास भरा पड़ा है, गर्दनें काट रही है और
जवाब।
मैं बोल लूँ?
आराम से आराम से।
मंदिर तोड़े हैं।
अंजना जी, पहले तो भगवान राम कह रहे हैं बेसहारा है, कभी हो नहीं सकते हैं।
थोड़ा सा दूर खड़े हो
तो सबके सहारा है।
हाँ, तुम्हारी तुष्टिकरण की राजनीति हमें ना गवारा है, यह जरूर है।
तो पांच पांच सौ साल आप ही कह रहे हो कि हम भटकते रहे।
दूसरी बात, अब बीच में बोला था क्या अंजना, देखिए ये वर्बल डायरिया है इन लोगों को, वर्बल डायरिया है।
आपके बीच में किसी ने नहीं बोला, मैंने टोक दिया, रुक जाइए,
दवाई लेके आया हूं, कहिए तो दे दूं, मुंह में डाल दूंगा।
जल्दी सवाल कर,
हाँ, धन्यवाद। दूसरी बात, एक सवाल सबके मन में आता है, मक्का मदीना इनके लिए पावन और पवित्र है, हमारे लिए काशी, अयोध्या और मथुरा। आप बताइए, मक्का मदीना की दीवार पे अगर मंदिर वहां बना दिया जाए और हम नक्काशी कर दें तो ये प्रमाण मांगेंगे, ये सूट लाएंगे? ये हम सहिष्णु हैं कि देखिए क्या कहा स्वामी जी ने, संवैधानिक रास्ते से जो है हम अपना हक जताएंगे। दूसरी बात, इनको चाहिए तीन पावन स्थान है, तीनों कहें हिंदू भाइयों, आपको मथुरा, काशी और अयोध्या हमने दी, अयोध्या तो हो गया, बाकी दो। और इससे पता चलेगा कि जो आक्रांताएं हुई हैं, सोमनाथ मंदिर तोड़ा गया है, कोई चौकीदारी नहीं करी, लुटेरे आए थे, लूटने का प्रयास किया और गुरु गोविंद सिंह, गुरु तेग बहादुर जी ने और शिवाजी महाराज ने उनकी नानी याद दिला दी। ये इतिहास है, याद कर लीजिए।
जल्दी से विष्णु जी, उन, उन, उनकी बात का जवाब। वो कह रहे हैं कि वहां उस वक्त बहुत सारे हिंदू मेजोरिटीज में थे तो उन्होंने दीवार बना दी होगी, उन्होंने एक दीवार पर हिंदू कलाकृतियां बना, यही कह रहे थे ना आप सर?
इतिहास
मैं ये नहीं कह रहा था, मैंने क्या कलाकृति हिंदुस्तान की थी, अगर इसका इस्तेमाल कर लिया तो उस पर क्या जुर्म हो गया?
काशी विश्वनाथ को तीस हज़ार तोड़ा
इस्तेमाल कर लिया।
किसी मंदिर को तोड़ के
गया तीन बार।
ये मुझे
नहीं,
अच्छा,
लगता है
मस्जिद किसी मंदिर को तोड़ के नहीं बनाई जा सकती इस्लाम में, वहां
यही
मंदिर
नमाज नहीं होगी,
exactly
तोड़ के ही बनाया गया
किसी की
that's the point that's
है, इस्लाम तोड़ के नहीं।
जबरदस्ती जगह घेर के नमाज नहीं होगी।
the point यही हमारा
किसी ने अगर एक जमीन, एक फुट बाजिश जमीन जमाई, के जमा
तीस हज़ार मंदिर तोड़े तीस हज़ार।
अब जवाब
आखिरत में सारे
अंजना जी
सुनिएगा, जवाब
हैं?
अंजना जी मैं चाहता हूं कि आज ये जितने पैनलिस्ट यहाँ बैठे हैं यहाँ से घर
सुनिए।
अच्छा मेरा एक सवाल का भी जवाब ले लीजिएगा मैडम, मैं विष्णु जी से ही पूछना चाहता
जा,
नहीं नहीं, विष्णु जी को जवाब लो।
मैं एक बार घर जाके जरा सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट पढ़े। ये कह रहे हैं ना मंदिर तोड़ के मस्जिद नहीं बनाई गई। 1997 6 एससीसी पेज 606 में जस्टिस रामास्वामी ने लिखा है कि मंदिर तोड़ के मस्जिद बनाई गई। ब्रिटिश
अच्छा क्या
कौन से वाले?
सरकार ने, एक मिनट, ब्रिटिश सरकार ने,
कौन सी मस्जिद? कौन सी मस्जिद?
क्या क्या बाबरी मस्जिद
सर बोलने नहीं देते,
कौन सी बा,
केस में क्या मंदिर
बोलने नहीं देते,
बाबरी मस्जिद के फैसले में लिखा है?
आप बोलने क्यों नहीं दे रहे उनको? क्या डर है आप लोगों को?
बाबरी मस्जिद के फैसले में लिखा
फैक्ट,
ये
एक सेकेंड, ये गलत बात है,
फैक्ट बोलने नहीं, फैक्ट
सुप्रीम कोर्ट के जज ने
ये
बोलने नहीं देते, तू तू मैं मैं
बाबरी मस्जिद
गलत बात है,
करते रहेंगे।
के फैसले में भी लिखा है।
ये गलत बात है, ये गलत
हजारे में बाबरी मस्जिद
इतना घबराए
बात है सर।
बाबरी मस्जिद
आपकी बारी आएगी, मैं आपके पास आऊंगी, जवाब सुनिए।
हुए हैं, एक लाइन इधर से आती है उधर के विकेट गिर जाते हैं तीनों।
काशी विश्वनाथ मथुरा लेके।
एक, एक बात कहना चाहता हूं, ब्रिटिश सरकार ने सिविल सूट नंबर 62 ऑफ 1936 दीन मोहम्मद के केस में कहा था कि ये मस्जिद नहीं है, वक्फ नहीं है और यहां मंदिर तोड़ के मस्जिद बनाया गया। तब तो कोई पार्टी नहीं थी पॉलिटिकल पार्टी, और उसके अगेंस्ट दीन मोहम्मद हाईकोर्ट में हार गया। तो ये सारे फैक्ट तो पढ़े, मंदिर तोड़ के मस्जिद बनाई गई है, ये इसका रिकॉर्डेड हिस्ट्री है,
बस एक
सुप्रीम कोर्ट ने अपने
ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट तक
एक एक सवाल।
वर्डिक्ट में लिखा है मैडम।
सेटल्ड है।
ठीक है।